हाल ही में एक सींग वाले गैंडों के लिए सबसे सुरक्षित आश्रय स्थल के रूप में जाना जाने वाला यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान और टाइगर रिजर्व, ब्रिटिश काल के वन अधिकारी पैट्रिक डी स्ट्रेसी को साहित्यिक श्रद्धांजलि के साथ फिर से खोला गया, जिन्होंने इसके नाम को किसी भी शिकार के अर्थ से मुक्त कर दिया। ब्रह्मपुत्र नदी में बाढ़ की चेतावनी के कारण इसे मई से अक्टूबर तक बंद रखा गया था। 2022-23 सीजन में काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान ने उल्लेखनीय तीन लाख चौदह हजार सात सौ छियानवे पर्यटकों का स्वागत किया, जो 2018-19 में दर्ज एक लाख छिहत्तर हजार एक सौ इक्यासी आगंतुकों की तुलना में पर्याप्त वृद्धि है। इनमें से अधिकांश पर्यटक कोहरा क्षेत्र में आए, कुल मिलाकर एक लाख तिरपन हजार दो सौ तैंतीस पर्यटक आए, जबकि बगोरी में भी एक लाख अड़तीस हजार पाँच सौ ग्यारह आगंतुकों के साथ एक महत्वपूर्ण आमद देखी गई। पार्क में न केवल इसकी प्रसिद्ध पर्वतमालाएं शामिल हैं, बल्कि ब्रह्मपुत्र के दक्षिणी तट पर कम देखे जाने वाले अगोरा टोली और बुरा पहाड़ क्षेत्र भी शामिल हैं। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान भारत में एक प्रसिद्ध संरक्षण क्षेत्र है, जो गोलाघाट जिलों के उत्तर पूर्वी क्षेत्र में स्थित है और असम राज्य में नागांव। इसका एक महत्वपूर्ण समृद्ध इतिहास है। इसकी स्थापना 1904 में हुई थी और इसे आधिकारिक तौर पर 1974 में राष्ट्रीय उद्यान के रूप में नामित किया गया था और बाद में 2007 में इसे बाघ अभयारण्य के रूप में मान्यता मिली। काजीरंगा को उन्नीस सौ पिचासी में यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल के रूप में मान्यता दी गई थी। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान को बर्डलाइफ इंटरनेशनल द्वारा एक महत्वपूर्ण पक्षी क्षेत्र के रूप में भी स्वीकार किया गया है, जो इसकी विविध पक्षी आबादी का प्रमाण है, जिसमें प्रवासी और निवासी दोनों पक्षी प्रजातियां शामिल हैं। नदियां और राजमार्ग। राष्ट्रीय राजमार्ग सैंतीस पार्क क्षेत्र से होकर गुजरता है। पार्क में 250 से अधिक मौसमी जल निकाय हैं। इसके अलावा इसमें बहने वाली डिफ्लू नदी भी है। जीव जंतु। शक्तिशाली ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे स्थित ये पार्क विशेष रूप से अपनी बड़ी चार प्रजातियों अर्थात भारतीय गैंडा, एशियाई हाथी, रॉयल बंगाल टाइगर और एशियाई जलभैंस के लिए प्रसिद्ध है। ऐसे जानकारी के लिए हमारे साथ मिले रहे। पेज को सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में।